नमस्कार, मैं हूं चंद्रकांता राजपुरोहित। आप सभी का एक बार फिर स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel CKR kitchen में। तो आइए आज राजस्थान के मथानिया की प्रसिद्ध अथाना मिर्च बनाते हैं, यानी कि ये भरवा हरी मिर्च का अचार होता है। बहुत ही फेमस है यहाँ पे राजस्थान में, इसे बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है और बाजरे की रोटी के साथ ये बहुत ही शानदार लगता है। तो यूट्यूब पर CKR kitchen cooking channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें अगर अब तक आपने नहीं किया है तो, ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो फिर आइए फटाफट से तैयारी करते हैं अथाना मिर्च बनाने की। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है ढाई चम्मच सौंफ और लगभग दो चम्मच ले ली है मैंने दाना मेथी और तीन चम्मच के करीब ली है हमने राई। इनको हम मीडियम फ्लेम पर हल्का सा रोस्ट कर लेंगे ताकि अगर इसमें कोई नमी है तो वो निकल जाए, और हल्का सा इनको रोस्ट करने से अचार का टेस्ट भी बढ़ जाता है और सेल्फ लाइफ भी अचार की बढ़ जाती है। तो ये अचार बनाना बहुत ही आसान है, स्पेशली ये सर्दियों में बनाया जाता है। जो मोटी वाली कम तीखी हरी मिर्च आती है, देसी हरी मिर्च, उससे ये बनाया जाता है। और दही रायता और बाजरे की रोटी के साथ इसे राजस्थान में खाया जाता है। बहुत ही अद्भुत ये कॉम्बिनेशन है। तो ये देखिए यहाँ पर हमने दस ग्यारह देसी वाली जो हरी मिर्च आती है मोटी वाली वो ले ली है। ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है और इससे ये अथाना मिर्च का जो अचार है वो बहुत ही टेस्टी बनता है। वैसे अगर आपके पास ये अवेलेबल नहीं है तो आप कोई भी टाइप की जो थोड़ी सी मोटी मिर्च होती है वो यूज़ कर सकते हैं। तो इनको धोकर अच्छे से पोंछ कर इनका पानी सुखाना बहुत ज़रूरी है। तो इनको हमने पोंछ कर इसका पानी सूखने तक इसको फैला दिया था कपड़े पे, पंखे के नीचे फैला दें। और अब इसके बीच में से हम चीरा लगाएंगे और अंदर जो बीज हैं वो सारे हम निकाल देंगे ताकि हमें इसमें मसाला भरने की जगह भी मिल जाए और ये बहुत ज़्यादा तीखी भी ना लगे। तो सारी मिर्चों को इस तरीके से हम चीरा लगा के सारे बीज इनके निकाल के अलग कर लेते हैं। और ये अचार सर्दियों में ताज़ा ताज़ा ही बना के खाया जाता है, इसे ज़्यादा लंबे समय तक स्टोर नहीं करते हैं। इसे महीना दो महीना के लिए ही स्टोर किया जाता है और फिर ख़त्म होने पर दोबारा ताज़ा बनाया जाता है। ये ताज़ा ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, लेकिन अगर आप चार पाँच महीनों के लिए इसको स्टोर करना चाहते हैं तो फिर आप अचार को पूरे तरीके से तेल में डुबो के रखें तो आराम से ये छः महीने भी चल जाएगा। तो ये देखिए सारे हमने मिर्चों के बीज निकाल लिए हैं।
और इधर हमारा जो ये म-, हमने मसाले रोस्ट करके रखे थे वो भी ठंडे हो गए हैं। तो इसको हम मिक्सी में जार में डाल के मिक्सी के जार में इनको हम दरदरा पीस के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, इसको बिल्कुल पाउडर नहीं करेंगे, मोटा मोटा सा इसको हमको पीसना है। इससे टेस्ट और जो खुशबू है achar की वो अच्छी आएगी। अब डाल देते हैं हम नमक। तो स्वाद के हिसाब से नमक डालें, achar में थोड़ा सा नमक ज़्यादा ही होता है। ये प्रिजर्वेटिव का काम भी करता है और achar में थोड़ा सा नमक भी तेज़ होता है, नमक मिर्च तो टेस्ट भी अच्छा आता है। थोड़ी हल्दी डाल दी हमने, लगभग चौथाई चम्मच से थोड़ी सी ज़्यादा। अथाना मिर्च में हल्दी थोड़ी कम ही डाली जाती है, ज़्यादा नहीं डालते हैं। और लगभग एक चम्मच धनिया पाउडर डाल दिया हमने। और हींग डाल देंगे चौथाई चम्मच से थोड़ी ज़्यादा। और अब डाल देंगे एक बड़े साइज़ का नींबू था जो हमने आधा नींबू ले लिया है, और उसको हम इसमें उसका रस निकाल देंगे। और अच्छे से इन सभी मसालों को मिक्स कर लेते हैं। और एक बार मिक्स करने के बाद आप टेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको नमक कम लगे तो नमक मिला लें, खटास की भी कमी लगती है तो थोड़ा सा नींबू का रस और डाल सकते हैं। तो अच्छे से मैंने इसको हाथ से मिक्स कर लिया है। तो आप वैसे इसके इसमें आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, आधा एक चम्मच नींबू की जगह, लेकिन नींबू का रस डालने से थोड़ी सी बाइंडिंग भी हो जाती है और प्रिजर्वेटिव का भी काम करता है और इसमें खट्टापन भी आ जाता है, तीनों ही काम हो जाते हैं। लेकिन आप अमचूर डाल रहे हैं तो फिर बाइंडिंग के लिए आप थोड़ा सा ऑयल डाल दें, एक दो चम्मच। तो अब हम मिर्चों को भर लेते हैं। तो बस मिर्चों को हम खोलेंगे और उसमें जितना हो सके मसाला डाल देंगे, थोड़ा सा हाथ से उसको दबा देंगे ताकि अच्छे से वो सेट हो जाए। तो आपको बहुत ज़्यादा भरा हुआ मसाला पसंद है तो दबा दबा के ज़्यादा भर लें, और आपको हल्का मसाला पसंद है तो उसके हिसाब से कम मसाला भर लें। तो ये आपकी अपनी पसंद के हिसाब से आप भर सकते हैं उसको। ये देखिए हमने मिर्च को भर लिया है। तो फटाफट से सारे मिर्चों को हम भर लेंगे और इसको हम सरसों के तेल में बना के तैयार कर रहे हैं। achar सरसों के तेल में बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनते हैं और सरसों का तेल हेल्थ के लिए भी अच्छा होता है। अगर आपको सरसों का तेल नहीं पसंद है या फिर अवेलेबल नहीं है तो आप इसको मूंगफली के तेल में, तिल के तेल में भी बना के तैयार कर सकते हैं और चाहे तो रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। तो मैंने और भी कई तरह के achar की रेसिपीज़ को अपने YouTube channel CKR kitchen पर अपलोड किया हुआ है, जैसे कि आंवले का achar, गूंदे का achar, कैर का achar, कैरी और कैर का achar, कटी हुई मिर्चों का अचार, कैरी और लहसुन का मिक्स अचार और भी बहुत सारे अचार के, नींबू का अचार, नींबू का खट्टा मीठा अचार। तो ये सारी रेसिपीज़ को देखने के लिए एक बार आप यूट्यूब पर CKR kitchen YouTube channel को सर्च करके विज़िट ज़रूर करिएगा। आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी सारी रेसिपीज़। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच जाए। तो ये देखिए सारी मिर्चों को हमने भर लिया है। तो इधर पैन में हमने लगभग आधा कप के करीब सरसों का तेल धुआं आने तक गर्म कर लिया था और फिर इसको हमने ठंडा कर लिया है। हल्का सा गुनगुना है ये। तो अब इन मिर्चों को हम तेल में डिप कर करके रखते जाएंगे। इस तरीके से देखिए हमने इसको लगभग अच्छे से तेल में डिप कर लेना है। एक आध चम्मच तेल को हम इसके ऊपर भी डाल देंगे ताकि अच्छे से ऑयल में कोटेड हो जाए और अंदर तक इसमें ऑयल चला जाए थोड़ा। इससे मिर्ची थोड़ी सी टेस्ट में बढ़ जाती है और इनकी जो सेल्फ लाइफ है वो भी बढ़ जाती है। वैसे इनमें बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं होती है क्योंकि महीने दो महीने के लिए बनाया जाता है। ज़्यादा दिनों तक स्टोर करना होता है तो फिर इसको ऊपर तक तेल में डुबो के रखा जाता है। और मार्केट में जो मिर्चें मिलती है पैकेट में तो उसमें वो सिरके का यूज़ करते हैं, बस ऑयल में डिप करके और सिरका डाल देते हैं, जिससे उसकी जो सेल्फ लाइफ है वो बढ़ जाती है। बहुत ज़्यादा ऑयल इसमें नहीं होता है। तो सारी मिर्चों को इस तरीके से देखिए हम ऑयल में डिप कर करके रखते जाएंगे और इसको साफ़ सुथरे सूखे हुए धुले हुए साफ़ सुथरे कंटेनर में आपको स्टोर करना है। तो आराम से ये महीना दो महीना चल जाती है, ख़राब नहीं होती है। और इसको निकालते वक्त थोड़ा सा साफ़ सफाई का ध्यान रखना है, गीले हाथ नहीं होने चाहिए, साफ़ सुथरे और सूखे हाथ होंगे तो अचार ख़राब नहीं होता है महीना दो महीना। और दिन में एक बार थोड़ा सा जार को हम थोड़ा सा ऊपर नीचे करेंगे, यानी कि जो मसाला तेल है वो इस पर मिक्स होता रहे। तो ये देखिए हमने सारी मिर्ची को तैयार कर लिया है। तो अब इसको हम जार में स्टोर कर लेते हैं। तो थोड़ा सा ऑयल हल्का सा गुनगुना था तो मिर्चों को इस तरीके से थोड़ा हम पाँच मिनट का रेस्ट देंगे ताकि बिल्कुल इसका टेम्परेचर एकदम रूम टेम्परेचर पर आ जाए। फिर हम इसको जार में डाल देंगे और इनको तैयार होने में तीन चार दिन लगेंगे। अगर आप धूप में रखना चाहें तो दो दिन तेज़ धूप में एक घंटे के लिए, एक एक घंटे के लिए रख दें तो ये दो दिन में तैयार हो जाएगा। और नहीं तो तीन चार दिन में ये किचन में पड़े पड़े ही तीन चार दिन में तो तैयार हो ही जाता है। और ये अथाना मिर्च बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी अच्छी नहीं लगती है, हल्का सा क्रंच इसमें बना रहता है तो ज़्यादा टेस्टी लगती है।
फिर आप इसको दही के साथ, रायते के साथ और बाजरे की रोटी के साथ सर्व करें तो आपको बिल्कुल पारंपरिक राजस्थानी स्वाद मिलेगा। तो ये हमने जार में भर दिए है अथाना मिर्च को। अब जो बचा हुआ हमारा ऑयल है वो इसके ऊपर हम डाल देंगे। अगर आप चाहें तो ये ऑयल भी नहीं डालना चाहते हैं, बिना ऑयल की रखना चाहते हैं, तो फिर आप इसको तीन चार दिन बाद जब ये मिर्चें गल जाए, achar तैयार हो जाए, तो फिर आप इसको फ्रिज में स्टोर कर लें। तो आपको इतना जो हमने आधा कप तेल डाला है ना, वो भी नहीं डालना पड़ेगा। बस मिर्चों को तेल में डिप कर करके आप जार में डाल दें और दो दिन की धूप दिखा दें। जब ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए, achar तैयार हो जाए, तो फिर इसको फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारा राजस्थानी अथाना मिर्च का achar.